नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. हिंदू पंचांग के अनुसार चंद्र ग्रहण का बहुत महत्व है, क्योंकि उस खगोलीय स्थिति को कहते हैं चंद्रग्रहण जब चंद्रमा पृथ्वी के ठीक पीछे उसकी प्रच्छाया में आ जाता है, और तभी ऐसा हो सकता है जब सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा इस क्रम में लगभग एक सीधी रेखा में हो। तो 2022 में कब और कितने चंद्रग्रहण लगेंगे? देखिए, चंद्रग्रहण 2022 में कुल वैसे तो दो सूर्य ग्रहण है, दो चंद्र ग्रहण है। आज हम चंद्र ग्रहण की बात करेंगे। तो चंद्र ग्रहण उस खगोलीय स्थिति को कहते हैं जब चंद्रमा पृथ्वी के ठीक पीछे उसकी परछाई में होता है। और 2022 में जो पहला चंद्र ग्रहण है वो 16 मई सोमवार 2022 को लगेगा, सुबह सात बजकर दो मिनट से दोपहर बारह बजकर बीस मिनट तक। और ये पूर्ण चंद्र ग्रहण है। ये दक्षिणी पश्चिमी यूरोप, दक्षिणी पश्चिमी एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका और अटलांटिका, हिंद महासागर, भारत के कुछ हिस्सों में दिखेगा। चूँकि चंद्रग्रहण का सूतक 9 घंटे पहले लग जाता है तो चंद्रग्रहण की समाप्ति पर सूतक खत्म होगा। दूसरा चंद्रग्रहण 8 नवंबर मंगलवार 2022 की दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से शाम सात बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। ये भी पूर्ण चंद्रग्रहण है और ये भी उत्तरी पूर्वी यूरोप, एशिया, भारत, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका के कुछ हिस्सों में दिखाई देगा। और यह चंद्रग्रहण भी सूतक लागू होगा जो कि 9 घंटे पहले ही शुरू होगा और चंद्र ग्रहण के समाप्त होने पर सूतक भी अपने आप खत्म हो जाएगा। तो ग्रहण के दौरान सूतक काल अधिक प्रभावी रहेगा। ऐसे में जो खासकर प्रेग्नेंट महिलाएं हैं उनको बहुत सावधानी रखनी है और दोनों ही चंद्र ग्रहण भारत में दिखने जा रहा है, इसलिए आपको खास तौर पर ध्यान रखना है, संभल के रखना है। और चंद्र ग्रहण में जितना ज़्यादा हो नमः शिवाय का जप करें, खाने पीने की वस्तुओं में तुलसी के पत्ते डाल कर रखें और जो प्रेग्नेंट महिला है वो खुले आसमान के नीचे ना आए। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे। हर हर महादेव।